क्या आपके YouTube application में आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, YouTube a new version for YouTube is available, install it now, Google Pay और इंस्टॉल बटन। तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, कैसे अपने YouTube application को चालू करेंगे? अगर आपका YouTube application चालू नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। इसमें आपको बताया गया है कि आपका जो YouTube application है उसमें एक नया वर्जन आया हुआ है, यानी कि उसमें एक नया अपडेट आया हुआ है। तो अपने YouTube application को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट करना होगा और आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। लेकिन अगर आपका फिर भी फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या करना है, तो सबसे पहले हम यहाँ से बैक आ जाते हैं क्योंकि ये हमारे पास स्क्रीनशॉट है और हम अपने YouTube application को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारा YouTube अच्छे से यहाँ पर काम कर रहा है, यानी कि प्ले हो रहा है। हो सकता है कि आपके पास ये प्रॉब्लम ना आ रहा होगा तो आपके पास इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा होगा या फिर इस तरीके से आ रहा होगा, नहीं तो आपके पास इस तरीके से आ रहा होगा, यानी कि कुछ ये प्रॉब्लम है जो आपके YouTube पर आ सकते हैं और आपका YouTube नहीं चलता है। तो इन सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बस एक तरीका है कि अपने YouTube application को अपडेट करिए। अपडेट करने के लिए अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करिए, यहाँ पर आप सर्च करिए YouTube। जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पर आपका YouTube application आ जाएगा और यहाँ पर अपडेट बटन मिलेगा और अपडेट कर लेना। लेकिन अगर आपका यहाँ पर अपडेट बटन नहीं है तो फिर आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अपने YouTube application पर लॉन्ग प्रेस करिए, आई बटन पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा अनइंस्टॉल अपडेट और इस पर आप क्लिक करिए, ओके कर दीजिए। जैसे आप इतना काम कर देंगे आपका जो YouTube application है वो आपका पुराना वाला जो अपडेट था वो डिलीट हो जाएगा और अब आपके YouTube application में लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाएगा। तो अब आप फिर से जाएंगे अपने प्ले स्टोर पर और उसके बाद यहाँ पर सर्च करेंगे YouTube application. जैसे आप पर सर्च करेंगे तो आपको तुरंत एक नया अपडेट मिल जाएगा और अब आपको इस पर क्लिक करना है और आपका YouTube application लेटेस्ट वर्जन में अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। लेकिन अगर आपका अभी भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आप क्या करेंगे, यहाँ से आ जाइए बैक। बैक आने के बाद अब आपको अपने फिर से YouTube application पर क्लिक करना है लॉन्ग और उसके बाद ऐप इन्फो। ऐप इन्फो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लियर डेटा और इस पर आप क्लिक करिए और क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। जैसे आप इतना काम कर देंगे फिर आपका YouTube चलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपका फिर भी नहीं चलता है तो आप एक काम और करिए कि अपने आप एरोप्लेन को चालू करिए और बंद कर दीजिए और अपने मोबाइल को आप लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लीजिए। हो सकता है कि आपका मोबाइल पुराने वर्जन में होगा तो आप अपने मोबाइल को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लीजिए। और एक बात और याद रखना, कभी-कभी हो जाता है कि आपके मोबाइल में आपका डेट एंड टाइम सही नहीं होता है, यानी कि आपका जो टाइम है डेट है वो आपके मोबाइल पर सही नहीं होता है, तो आपको लिख कर आ जाता है आउट ऑफ the date, यानी कि आपका डेट सही नहीं है। तो अपने मोबाइल में टाइम और डेट भी सही कर लेना और फिर आपका चलना स्टार्ट हो जाएगा। बस इतना ही आपको करना होगा और आपका YouTube सही हो जाएगा। लेकिन इतना काम करने के बाद फिर भी नहीं चलता है तो एक काम और कर लीजिए, जब तक आपका YouTube नहीं चलता है तब तक आप ब्राउजर को ओपन करिए। ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना होगा।
यहाँ पर आप टाइप करिए YouTube, जैसे हम यहाँ पर टाइप करते हैं YouTube और उसके बाद डॉट और कॉम। जैसे आप टाइप करेंगे YouTube dot com, dot com search करने के बाद आपके सामने इस तरीके से YouTube dot com open हो जाएगा, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और अब आपको यहाँ पर थ्री डॉट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा ऐड टू होम स्क्रीन और इस पर आपको क्लिक करना है, ओके कर देना है। जैसे आप इतना काम कर देंगे बैक आ जाइए। जब तक आपका ये वाला YouTube नहीं चलता है तब तक आपके स्क्रीन पर एक नया YouTube आ जाएगा ब्राउजर से, तब तक आप इसे यूज कर सकते हैं। इसे आप ओपन करेंगे और आपका यहाँ पर YouTube चलना स्टार्ट हो जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो इतना काम कर लीजिए, ऐसे आप YouTube को चला सकते हैं। तो मैं आशा करूँगा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना ताकि उनकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, क्योंकि यार आपके दोस्त हैं तो उन्हें भी पता चले कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।